मेहुराना आप देरे टिकेज लेन आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारी चैनल में दोस्तों आपने साय सुना होगा Redmi 7A हाँ दोस्तो Redmi 7A 6.5 के बाद Redmi 7A आ गया है लांच और वो हो गया है इंडिया में फुली तरीके से लांच लेकिन आप फीट के लिए आपको आपको मेले हमारे चैनल के नए इंट्रेसिंग टॉपिक के वीडियो सबसे पहले वीडियो देखने के पाद कमेंट बत करना बूलना लाइक जरूर करना चलिए सबसे वीडियो को साड़क से तो पहले बात करते हम इसके डिस्प्ले के बड़ में क्या कहूं डिस्प्ले डिजाइन के बड़ में डिस्प्ले में आपको मिलता है 5.45 इंचीज डिस्प्ले HD plus IPS वाला जिसमें एक अला किया है डिस्प्ले होता है उसके नीचे उन्होंने अपना लोगो को चिपका दिया है Redmi बड़ा लोगो आप देख साथे स्क्रीन में उसको उन्होंने चिपका दिया है नीचे जो आपको किसी फोन में नहीं इस इस फोन में आपको दिखने को मिलता है तो यह फोन उन्होंने लॉंच कि है 3 color variant में जिसमें सा आपको मिलता है black golden and blue color बहुत ही interesting blue color बहुत जरूर लेना तो इस तो बात करते हैं इसके क्या है camera के बारे में तो इस तो पीछे आपको मिलता है 12 Megapixel का camera with flash जिसमें आपको मिलता है aperture 2.2 का और इसमें आपको मिलता है sony IMX 486 का एक sensor जो बहुत ही अच्छा sensor है जो आपको बाड़ा Megacill का अंदर ही बहुत अच्छा एक image capture करें देगा तो आपने साह सुना होगा 48 Megacill में जासे जो Redmi Note 7 Pro है उसमें उन्होंने यूज करता है कि sony IMX 5680 तो उन्होंने इसमें इसमें इस्तिमाल की है 486 तो camera आपको बहुत ही अच्छे मिलने बाला है जरूरी देखना तो इसके बाद हम बात करें कि front camera, front camera आपको मिलता है 5 Mbps with no flash इसमें आपको मिलता है 2.2 का aperture अच्छा एक बहुत अच्छे aperture में आपको मिलता है तो इस प्राइस में और क्या सकर जाता है तो प्रोसेसर के बाड़े में अगर हम बात करें तो इसमें आपको मिलता है Android 9.5 का support दोसो प्रोसेसर में आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 439 का एक support बाला प्रोसेसर जो एक बहुत ही अच्छा है mid-range बाज़ी में इस बज़ेट में आपको बहुत ही अच्छे प्रोसेसर मिल रहे, PUBG कोड़े में हम बात करते हो आप हाई ग्राफिक्स में तो नहीं कर सकते हैं लेकिन medium या फ इसके बारी में तो इसके बाद हम करेंगे बैटरी के बारे में तो बैटरी में आपको मिलता है as usual 4000 mAh लिथियम पॉलिमार का बैटरी एक बात बता हूँ इसमें आपको 10W का एक fast charging का support भी मिलता है तो उतना अच्छा तो fast charging नहीं है लेकिन जो भी है आपको फोन जो चार्ण करने भी आसान होगा आपको यूज करने भी आसान होगा 4000 mAh बहुर अच्छी बैटरी है जिस तरह किता आपको 6 या फिर 5 में इसतना बड़ा बैटरी देखने को नहीं मिलता था तो बात करते आगे दोस्तों इसके कुछ इंटेस्टिंग टोपिक के बाद में बताऊ तो इस जाएगा दोस्तों इसमें जो बैक फिट किया है यह मेटल का तो आप किसी का सर भी फोर सकते उससे कोई वाह भी नहीं आता तो इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों सिम स्लोट है हां दोस्तों जैसे कि यूम इमाय साओमी क्या करते है हार फोन में बड़बरे फोन में हाई जाता है यह तो अच्छी बात नहीं है तो इस फोनों ने उन्होंने उस किया है डेडिकरी सिम स्लोट यानि कि आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड को एक साथ यूज कर सेते हैं मेरी कार्ड के बात करें तो आप इसको एकस्पैंड कर सकते हैं 256 GB तक बहुत अच्छी बात है तो इसके बाद आपको इसमें मिलता है 3.5 mm ओडियो जैक और इसका जो वेट है वो लगभग 165,165 ग्राम के आसपास होगा जो एक अच्छा ठीक है तो आगे बाद करते हैं इसके वेरियन में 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 आपको मिलता है दो वेरियन जिसमें से का है आपको दोज वीवा जिसमें आपको मिलता है 32 GB का रॉम और फ्राइज में है 5,999 रूपीज दोज़तों में एक बास समझ नहीं सिर्फ 200 रूपे का अंतर है और एक आपको 16 GB एक्स्टा मिलता है मिल रहा है तो आप क्या करिए 2 GB 16 GB का बजाए 2 GB 32 GB का सोचिए क्योंकि आपको दोज रूपे में 16 GB आपको पसंद आता है तो अभी जाहिए और इसे नोटिफाइड मी में क्लिक करके आपना इमेल आडेस दे सकते हैं आपको नोटिफाइड मिल जाएगा आपको दिखने को मिलेगा तो आपको कैसे लागा वीडियो एसी इंटरेस्टिंग और वीडियो पाने के लिए मुझे कमेंट करो और भी कमेंट करो मुझे पाता चलने चाहिए आपको क्या चाहिए तो मुझे दरू कमेंट करना वीडियो आचले तो लाइक करना और सब्सक इंटेस्टिंग टॉपिके सा तब तेकली जै हिन भारत मता की जै